और चलिए अब जो एक बड़ा इवेंट सामने है वो डेफिनेटली बजट ही है, जहां पे बजट में शिपिंग शेयर्स पर और शिपिंग सेक्टर पर खास तौर से फोकस रहने वाला है। इस एक्सक्लूसिव खबर के साथ चलिए चलते हैं Prakash Pryadarshi के पास, जो कि इस एक्सक्लूसिव खबर को लेकर हमारे लिए आए हैं कि क्या कुछ बड़ी उम्मीदें लगाई जा रही हैं शिपिंग सेक्टर के लिए। प्रकाश?
देखिए, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से सरकार आगामी बजट में शिपिंग इंडस्ट्री के लिए कुछ अहम ऐलान कर सकती है। दरअसल शिपिंग मिनिस्ट्री ने कुछ इंपॉर्टेंट प्रपोजल्स फाइनेंस मिनिस्ट्री को सौंपे हैं, जिसमें कई तरह की डिमांड जो है वो रखी गई है। जो पहला इंपॉर्टेंट प्रपोजल है उसके हिसाब से शिपिंग मिनिस्ट्री ने इस बात की गुजारिश की है कि देश के अंदर ही शिप्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक स्पेशल फंड का ऐलान करने की ज़रूरत है। लिहाजा मैरिटाइम डेवलपमेंट फंड क्रिएट करने का प्रपोजल जो है वो वित्त मंत्रालय को सौंपा गया है। इसके अलावा शिपिंग मिनिस्ट्री ने इस बात का भी प्रस्ताव रखा है कि आ, जो इनलैंड वाटरवेज है, देश के अंदर जो शिप्स चल रहे हैं, अगर वो ग्रीन एनर्जी के का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनको भी फाइनेंशियल इंसेंटिव्स देने की ज़रूरत है। लिहाजा इसके लिए एक हरित नौका स्कीम का प्रस्ताव दिया गया है, जिसका ऐलान बजट में हो सकता है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि इन प्रस्तावों पर वित्त मंत्रालय के अंदर अभी चर्चा चल रही है, हालांकि अंतिम फैसला नहीं हुआ है, लेकिन इस बात की संभावना है कि सरकार इन कुछ प्रस्तावों को आगामी बजट में शामिल करे। डोमेस्टिक इंडस्ट्री को मदद करने और साथ ही साथ शिप मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के मकसद से ये प्रस्ताव तैयार किए गए हैं, ताकि सरकार का जो विज़न है शिपिंग इंडस्ट्री में, शिपिंग सेक्टर में सेल्फ रिलायंट बनने का, आत्मनिर्भर बनने का, उस टारगेट को भी हासिल किया जा सके। इसके अलावा इस प्रस्ताव में शिपिंग सेक्टर के लिए, शिपिंग इंडस्ट्री के लिए अगर वो आर एन डी प्रोजेक्ट्स पर खर्च कर रहे हैं, कंपनियां आर एन डी प्रोजेक्ट्स पर इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, उनको भी इंसेंटिवाइज करने का प्रस्ताव रखा गया है। तो ये तमाम प्रस्ताव शिपिंग मिनिस्ट्री की तरफ से वित्त मंत्रालय को सौंपा गया है और इस बात की संभावना है कि इनमें से कुछ प्रस्तावों को आगामी बजट में जगह दी जाए।
ऑलराइट, बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश पूरी एक्सक्लूसिव जानकारियां हमारे लिए लेकर आने के लिए कि क्या कुछ बड़ा निकलकर सामने आ सकता है शिपिंग सेक्टर के लिए, जहां पे शिपिंग मैन्युफैक्चरिंग से लेके आर एन डी, ये तमाम स्कीम्स जो हैं वो इस बार बजट में फोकस एरियाज रह सकती हैं। और आप देखिए ये खबर के इम्पैक्ट के तौर पे जितने भी शिपिंग काउंटर्स हैं उनमें जोश है। एस सी आई बीस परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक्ड है, श्रेयस बिल्डिंग ये काउंटर भी जो है बीस परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक्ड है। साथ ही कोचिन शिपयार्ड जैसे काउंटर्स में भी ये काउंटर्स भी रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। एक बार कपिल आपसे कोचिन शिपयार्ड पे ही राय जानना चाहेंगे, क्योंकि बाकी का कुछ एक सिलेक्टेड काउंटर्स में तो अभी मौके नहीं है, आ, तो कोचिन शिपयार्ड कैसा दिख रहा है और साथ ही कपिल कोई और अन्य काउंटर है शिपिंग से रिलेटेड तो उस पर भी अपनी राय दीजिए।
जी, बेसिकली हम अभी कहते हैं कि जो शिपिंग काउंटर है या फिर जो रेलवे काउंटर्स हैं, ना ही तो रेलवे काउंटर्स अपने पटरी पे चल रहे हैं और ना ही तो शिपिंग स्टॉक्स अपने पानी के लेवल पे चल रहे हैं। वो सभी सारे के सारे स्टॉक्स हवा में चल रहे हैं। हवा में इन द सेंस दैट ये काफी फास्ट, काफी रफ्तार से चल रहे हैं ऐसे। तो कोचिन शिपयार्ड में मैं देखता हूँ तो ये बेसिकली थोड़ा सा आ, मामला पेचीदा यहाँ पे हो जाता है कि स्टॉक को बाय तो कर लेंगे, लेकिन, लेकिन जहाँ पे हम इसके स्टॉप लॉस डालने की बात आती है तो स्टॉप लॉस काफी बड़े डिस्टेंस पे आ जाते हैं क्योंकि उनके मूव ही इतना स्ट्रांगली अपसाइड मोमेंटम आया हुआ है। रिसेंटली हम देखते हैं तो छोटे से टाइम फ्रेम पे स्टॉक ने एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट भी आज के दिन में हमें देखने मिला हुआ है। 2683 के लेवल पे चल रहा है, जिसके पास होता है तो ऑफकोर्स उनको बधाई हो और इनको और भी होल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कुछ फ्रेश अपॉर्चुनिटी इसमें कैप्चर करनी हो, हालांकि ये तो आज आई थिंक अपर सर्किट पे है पांच परसेंट की, लेकिन इसका जो इमीडिएट स्टॉप लॉस बनता है वो 2660 का बनता है। थोड़े से इंटरमीडिएट करेक्शन आ जाते हैं तो बाइक के मौके बन सकते हैं और नीचे में 2660 के स्टॉप लॉस से चल सकते हैं।
<laughs> तो ये राय आपकी शिपिंग काउंटर्स को लेकर, इसीलिए मैंने राजेश जी से सवाल नहीं पूछा था क्योंकि वैल्यूएशन के फ्रंट पे इस तरीके का रनअप दिखा दिया है इन सभी काउंटर्स ने, तो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो जाता है। और राजेश जी के साथ हम जब दूसरे शोज़ भी करते हैं तो वो रेलवेज़ और डिफेंस काउंटर्स में चूज़ करना, बताना जो है आ, थोड़ा सा इस रनअप के बाद वैल्यूएशन इतने कंफर्ट नहीं देते हैं। पर आपको ये भी याद दिला दें कि रत्नेश गोयल ने सुबह जब S C I I think पाँच परसेंट की तेज़ी थी तब ये हाईलाइट किया था और आप देखिए बीस परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक है। तो अगर रत्नेश जी देख रहे हैं तो हमारी बधाइयाँ भी लीजिए। और।